आज मैं आपको प्रोटीन से बर्बूर स्टीम चिकन ब्रॉकली सैरल बनाने की सबसे आसान रेस्पी पताऊंगा अगर आप बेट कम करना चाते हैं या फिर जिम जाते हैं या रेस्पी आपके लिए एक तम परफेक्ट रेसिपी है क्योंकि जातर हम चिकन को स्टीम करते हैं या फिर बॉयल करते हैं चिकन हाड हो जाता है पर जो तरह काज मैं आपको प्ताऊंगा चिकन भी सॉफ्ट रहेगा और आपका से रखाने में बहुत ही टेस्टी बनेगा चलिए रेस्पी शुरू करते हैं यहां पर मैंने 800 ग्राम का होल चिकन लिए आप चाहें इसमें सिर जामेंटावित और वेड़ लॉसमें सिर्फ सिर्फ ब्रेस्ट का उस कि चीकन की ब्रेस्ट के ह meatballs में दो सबीपुराम चेकन ब्रेस्ट के अंदर 50 District रह जाता है और 400 ग्राम केल कैलरी काम इंज सरी किया घ्रष सब ऐसको बढ़鬨े को तandır निंख कि दृश्ट इसमें उसमें क इसके साथ में आपने थोड़ी सी कुटि काली मिzh्ट टाल लिया है अब काली मिठ्ट की जगा वाइट पेपर पोर्टर का यूज़ भी कर सकते हैं इसके साथ में अधरक लस्म का पेश टाल दीजिए, एक छोड़ा चमर बढ़ के, साथ में थोड़ा सा अपने हरी मिर्श का पेश टालना है, इसके बड़ आपने चिकन को अच्छी तरह से मैरिनेट कर लेना है, जो हमने इसमें कट लेता हैं, उनके अंदर तक आपने नमक मिर चिकन जो टेस्ट है, इसके अंदर तक चाहिए, आदे घंटे के बड़ आपने चिकन को स्टीम करना है, तो देखिए, एक बरतन में पानी को बॉल कर लेजिए, इसके बड़ आपने इसमें प्रेश रूप करका जो स्टेंड होता है आप बो रखते ना है, या फिर आप आपने चिकन को स्टीम कर देना है, और एक बार जैसे पानी में बॉल आए चाहिए, उसके बद मीडियूम फ्ले में आपने इसको 12-15 मिनिन तक बखने देना है, आप देख सकते हैं, पानी में बॉलना यहां पे शुरू चुका है, इसके बद आप गैस की फ्लेम ना मीडिय कर देखें, इतनी फ्लेम में आपने चिकन को स्टीम होने देना है, कम से कम 12-15 मिनिन तक इतनी देर में आपका चिकन अच्छी तरह से बख जाएगा, चिकन को 12 मिनिन तक स्टीम किया, क्योंकि चिकन छोड़ा है तो छोड़ा चिकन चल्दी बख जाता है, बड़ा चिकन हो तो उसको 15 मिन भी लग सकते हैं, इसके बद थोड़ा से इसको ठंडा होना दिशिए और इसको निकाल के एक बॉल में रखते हैं, जब आप इसको बॉल में रखेंगे, इसके उपर आपने थोड़ा सा ओलिवोय लगाते हैं, इस तरह से इससे क्योंगा जो चिकन ना उपर से स फाइवर होता है, वीटामिन्स भी पाया जाते हैं, तो ब्रॉकली का यूज़ कर सकते हैं आप, इसके साथ में हम थोड़ी सी रेड़लो शिमिलमिश के अंदर कैलरीस चीर होती है, और कैलरीस को जल्दी बर्न करने में वहल्प करती है, फाइवर, वीटामिन्स भरपूर हो इनको भी आपने ठंटाने देना है, इसके वाद सैलेड में यूज़ की जाने वाली ड्रेसिंग बना रहते हैं, एक बोल के अंदर दो बड़े चमच आपने नीबू करना है, एक बड़े चमच आपने इसमें ऑलिवर डालना है, इसके साथ में आप इसमें नम्क डाल दीज इसको मिक्स कर लेना है, तो इससे आपके सैलेड में बहुत बड़े टेस्ट आएगा, और जो हम इसमें ड्रेसिंग एड़ करेंगे ना, यह भी बेट फ्लॉस में काफी हैल्प करती है, और अगर आपके अस लेड्यूस हो तो आप इसमें थोड़ा सा सैलेड पता भी तो थोड़ा समय इसमें लेड्यूस लीफ भी एड़ कर रहा हूँ, यह देखिए सबजी हमारी ठंडी हो चुकी है, इसके साथ में मैंने लेड्यूस भी एड़ कर दिया है, और के देखिए चिकन को ठंडी होते हैं 10 मिनिट हो चुके हैं, और जो चिकन है वो अंदर तक क्यों हो आगे, इस तरह से अपने चिकन ब्रेश्च के जो पुनशью स्पीसीज हैं, उनको अपने निकाल लेना है, निकाल लेगोड आपने चिकन आप लंच में लीचे, डिनर में लीचे, जब भी आप इसको यूज़ करना चाहें, कर सकते हैं, तो फ्रेंट्स, अगर आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगोगा, लाइक, शेर, कमें चुरूर कीशेगा, ओके फ्रेंट्स, थैंक यू,